दिखे आज लगबख 65 राज्यसभा के सांसदों ने मनीपूर पे चर्चा का नोटिस दिया और ये का एक लंबी और एक विस्तार से मनीपूर पे चर्चा सदन के भीतर हो अगर सदन पक्ष ये चाता है कि मनीपूर पे चर्चा हो और अगर सदन पक्ष चर्चा कराने के लिए प्रतिबद है तो उन 65 नोटिस में से कोई एक भी नोटिस पे अपनी स्विक्रिती दे दीजे और चर्चा शुरू हो जाएगी केवल सदन में आकर ये चिलाने से कि हम चर्चा चाते हैं चर्चा नहीं होगी 65 नोटिस शायद आज तक भारत के संसदी इतिहास में राज्यसभा के इतिहास में 1952 से लेकर आज तक पहली बार इतनी बड़ी संख्या में सांसदों ने 267 का नोटिस दर्च करकर का कि हमारे द चर्चा हो लेकिन सरकार ये चर्चा नहीं चाहते हैं मौनसून का सत्र 20 जुलाई 2023 को शुरू हुआ था आज 31 जुलाई 2023 है 11 दिन हो गए 11 दिन में किसी एक भी दिन अगर सरकार मनिपोर पे चर्चा करा लेती तो बाकी के वर्किंग डेज बच जाते हैं और उसमें लेजिस उस समय के लीडर आफ अपोजिशन अरून जेटली जी और उस समय की निता विपक्ष सुश्मा स्वराज जी लोगसबा की उनके कथन की याद आती है कि कभी कभी सदन में विपक्ष की आवास सुनवाए जाने के लिए अगर आपको अपनी आवास बुलंद करनी पड़े त उससे लोगतंतर मजबूत होता है लोगतंतर कमजोर नहीं होता और आज उसी खथन का हवाला देते हुए हम चेर्मेंस आप से सवापती जी से हाच जोड़कर विनिती करना चाहेंगे कि मनिपूर के विशे पे चर्चा हो और जब जब एक विस्तार से लंबी चर्चा होती ह संसदी कन्वेंशन ये कहता है कि देश के प्रदान मंत्री जी आकर उस वहस में हिस्सा लेते हैं जैसा कि अभी बताया गया देश के कई प्रदान मंत्री सदन के भीतर आकर इस विशे पे जब भी रूल 267 के हिसाब से बहस हुई है सदन के भीतर आकर उन्होंने अपना वक् इसी लिए हम चाहेंगे कि as head of the government, honorable prime minister भी parliament में आए, दोनों मेंसे जो सदन उने पसंद है, लोगसभा पसंद है तो लोगसभा, राज्यसभा पसंद है तो राज्यसभा, दोनों मेंसे किसी भी सदन में आकर मनीपूर पे अपनी बात रखें और सरकार क्या कदब उठाने जा र कि टिन EPAρίँं का वाज उठाने जाए तो लोगसभा क्योंके लोगसभावार यह सदन